अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा है पेज नंबर 15 और कल हमने मल्टीप्लिकेशन का टॉपिक किया था, आज हमने डिवीज़न का टॉपिक करना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, डिवाइड द फॉलोइंग। इसके हमारे पास सिक्स पार्ट्स हैं। ए वाला पार्ट देखते हैं, ट्वेंटी एट को डिवाइड करना है फोर ज़ीरो फोर टू। अब देखें बाहर कितने डिजिट्स हैं, टू डिजिट्स हैं, अंदर से भी हम टू डिजिट्स लेंगे फोर्टी। अंदर वाले टू डिजिट्स ग्रेटर देन होने चाहिए बाहर वाले टू डिजिट्स से। अंदर फोर्टी या बाहर ट्वेंटी एट मीन्स हम दो डिजिट्स लेके डिवीजन स्टार्ट करते हैं। जब ट्वेंटी एट को हमने किसी ऐसे डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करना है, मतलब ट्वेंटी एट का टेबल पढ़ना है, ट्वेंटी एट को किसी ऐसे डिजिट के साथ मल्टीप्लाई करना है कि हमारे पास या फोर्टी आए या फोर्टी से लेस देन कोई वैल्यू आए। अब twenty eight one ज़ार twenty eight, twenty eight two ज़ार चेक कर लेते हैं। ट्वेंटी एट टू ज़ार, टू एट ज़ार सिक्सटीन, टू टू ज़ार फोर एंड फाइव, ये तो आ गया फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स फोर्टी से ग्रेटर देन है, इसलिए हमने ट्वेंटी एट वन ज़ार ट्वेंटी एट किया, टेन में से एट माइनस किया टू, थ्री में से टू माइनस किया वन, ये आ गया ट्वेल्व। लेकिन ट्वेल्व ट्वेंटी एट से लेस देन है, अंदर वाली वैल्यू ग्रेटर देन होनी चाहिए, इसलिए हम फोर भी नीचे उतार लेंगे, ये हो गया वन ट्वेंटी फोर। अब ट्वेंटी एट को किसी ऐसे डिजिट से हमने डिवाइड करना है कि हमारे पास वन ट्वेंटी फोर आए या वन ट्वेंटी फोर से लेस देन कोई वैल्यू आए। ट्वेंटी एट टू ज़ार किया वो तो फिफ्टी सिक्स आया, ट्वेंटी एट थ्री ज़ार मल्टीप्लाई किया एटी फोर आया, ट्वेंटी थ्री फोर ज़ार मल्टीप्लाई किया तो वो आया वन हंड्रेड ट्वेल्व। अब देखें वन ट्वेंटी फोर से नज़, नज़दीक है वन हंड्रेड ट्वेल्व, इसलिए हमने ट्वेंटी एट फोर ज़ार वन हंड्रेड ट्वेल्व लिख लिया। फोर में से टू माइनस करेंगे टू, टू में से वन माइनस किया वन। अब ये क्या है ट्वेल्व, ट्वेल्व फिर छोटा हो जाता है, बाहर ट्वेंटी एट ग्रेटर वैल्यू है, इसलिए हमने टू को फिर नीचे उतार लिया, ये हो गया one twenty two. Twenty eight four ज़ार अगेन वन ट्वेल्व, टू में से टू माइनस किया ज़ीरो, टू में से वन माइनस किया वन, रिमाइंडर इसका आ गया टेन, रिमाइंडर ये होता है क्वोशेंट वन फोर्टी फोर। नेक्स्ट इसका बी पार्ट देखते हैं, वन ज़ीरो सिक्स फोर को डिवाइड करना है हमने ट्वेंटी सिक्स के साथ। बाहर कितने डिजिट्स हैं, टू डिजिट्स हैं, अंदर से भी टू डिजिट्स लें, लेकिन अंदर वाले टू डिजिट्स क्या हो गया, टेन छोटा हो गया ट्वेंटी सिक्स से, इसलिए हमने अंदर से कितने डिजिट्स ले लिए, थ्री डिजिट्स ले लिए, वन हंड्रेड सिक्स। ट्वेंटी सिक्स का टेबल पढ़ना है कि हमारे पास वन हंड्रेड सिक्स है या वन हंड्रेड सिक्स से छोटी कोई वैल्यू आई या करीब आए उसके।
ट्वेंटी सिक्स को जब थ्री से मल्टीप्लाई किया सेवेंटी एट आया। ट्वेंटी सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई किया तो आया one hundred four. And twenty six को जब फाइव से मल्टीप्लाई किया तो आया one hundred thirty. One hundred thirty तो ग्रेटर वैल्यू हो जाती है वन हंड्रेड सिक्स से, इसलिए हमने twenty six four jar one zero four लिखा। सिक्स में से फोर माइनस किया टू, फोर नीचे आ गया, ये हो गया ट्वेंटी फोर। अब देखें ट्वेंटी सिक्स बड़ा है, ट्वेंटी फोर छोटा है और ना ही हमारे पास आगे कोई वैल्यू है कि हम उसको नीचे लेके आ सके, इसलिए twenty six zero jar zero, twenty four नीचे एज इट इज़ आ गया। अब रिमाइंडर क्या आया ट्वेंटी फोर और क्वोशेंट क्या है फोर्टी। इसका सी वाला पार्ट ऐसे ही बिल्कुल करना है। यहाँ पे हमने सिक्स थर्टी वन का टेबल पढ़ा, थर्टी वन टू ज़ार सिक्सटी टू, फोर में से टू माइनस किया टू, एट नीचे उतार लिया, लेकिन देखें बाहर थर्टी वन है अंदर ट्वेंटी एट आ रहा है, ट्वेंटी एट छोटी वैल्यू है इसलिए हमने फाइव भी नीचे उतार लिया। अब देखें फोर क्लास हमने एट और फाइव दो डिजिट्स इकट्ठे उतारे हैं, एक साथ उतारे हैं ना। देखें टू तो रिमाइंडर आया, हमने पहले एट उतारा फिर हमने साथ ही फाइव उतार लिया, दो डिजिट्स इकट्ठे उतारे हैं। जब दो डिजिट्स इकट्ठे उतारते हैं तो आंसर में एक ज़ीरो लगाते हैं, जो हमने यहाँ पे ये एक ज़ीरो लगाया, आंसर में एक ज़ीरो लगाया। थर्टी वन, अब thirty one nine are two seventy nine और इनको माइनस करके ये हमारे पास रिमाइंडर आ गया सिक्स। नेक्स्ट सी के बाद हम आ जाते हैं डी पे। डी पे हमने एटीन का टेबल पढ़ना है। एटीन फाइव ज़ार नाइन्टी माइनस किया, ये आ गया वन ज़ीरो टू नीचे उतार लिया, one zero two, eighteen five jar again ninety, remainder आ गया ट्वेल्व। ये डी पार्ट था। ई पार्ट में हमने फोर्टी थ्री का टेबल पढ़ा, ठीक है, एंड एफ पार्ट में हमने थर्टी नाइन के टेबल को लेके चलना है। इसको दोबारा देख लेते हैं फोर्टी थ्री वाले को। फोर्टी थ्री वन ज़ार फोर्टी थ्री, सिक्स में से थ्री माइनस किया थ्री, फाइव में से फोर माइनस किया वन, माइनस करके ये हमारे पास थर्टीन आ गया, टू भी नीचे ले आए, one thirty two, thirty three three jar one twenty nine, minus करके थर्टी नाइन। अब फोर्टी थ्री बड़ा है, थर्टी नाइन छोटा है, फोर्टी थ्री ज़ीरो ज़ार ज़ीरो और थर्टी नाइन फिर रिमाइंडर आया। इस वाले को देख लें, thirty nine five jar one ninety five, minus करके थर्टीन आया, थर्टीन थर्टी नाइन से छोटा है, फोर भी उतार लिया, थर्टी नाइन थ्री ज़ार वन सेवनटीन। अब देखें जिस तरह इस क्वेश्चन में मैंने किया ना, ट्वेंटी एट को टू से पहले मल्टीप्लाई करके चेक किया, थ्री से फोर से, फिर यहाँ पे हमने डिवाइड करना है ना उसको। इसी तरह हमने इस क्वेश्चन में भी किया। रफ एक्शन, ये वाला जो रफ एक्शन है ना, ये आपने पेंसिल से करना है। एंड फोर क्लास ये एक क्वेश्चन करके इस साइड पे ना क्वेश्चन किया करें, इस साइड पे रफ एक्शन किया करें। ये मल्टीप्लाई करके चेक किया, ये मल्टीप्लाई करके सी वाले के आगे नहीं डी करना, ये डी आपने नीचे करना है और सी वाले के आगे इसका रफ एक्शन करना है, ठीक है। आज के लिए ये आपके कितने क्वेश्चंस हैं, one two three four five six, ये सिक्स के सिक्स क्वेश्चंस आपने नीट कॉपी के ऊपर करने हैं। अल्लाह हाफिज़।